हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रीतम और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इस बारिश के मौसम में गर्मा गर्म चाय के साथ या चटनी के साथ खाने के लिए क्रिस्पी और कुरकुरे snack की रेसिपी। इसे हम आज कुछ अलग तरीके से बनाएँगे जो कि बनाना तो आसान होगा ही, साथ ही साथ देखने में भी ये बहुत सुंदर लगेगा। और तो और इस snack को आपको बनाने में बहुत मज़ा आने वाला है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले एक बाउल में एक कप गेहूँ का आटा लेंगे। ये वही बिल्कुल नॉर्मल आटा है जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। अब इसमें एक टेबल स्पून अजवाइन और एक टेबल स्पून कलौंजी यानी कि मंगरेला डालेंगे। इससे इसमें फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और सारे ड्राई इंग्रेडिएंट को पहले इस तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे। अब इसमें दो बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। आप चाहें तो इसमें घी भी डाल सकते हैं। उसके बाद इन्हें हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे तेल जो है वो आटे के साथ अच्छे से मिल जाएगा और सारी चीज़ें एक साथ हो जाएँगी। और अब ये देखिए, सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद आटे का कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है। और अब आटे को इस तरह से जब मुट्ठी से दबा रहे हैं तो ये बंध रहा है। इसका मतलब कि तेल आटे में बहुत ही अच्छे से मिल गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और पानी डालकर हमें ना ज़्यादा हार्ड ना ज़्यादा सॉफ्ट, बीच का मीडियम सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करना है। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके हमें पानी डालना है और आटे को कंबाइन करते जाना है। अब देखिए हमारा आटा बहुत ही अच्छे से कंबाइन हो गया है, ना ज़्यादा हार्ड है और ना ज़्यादा सॉफ्ट है। इसी तरह का मीडियम सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करना है। अब इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पर साइड में रखेंगे। अब एक प्लेट में हम पाँच आलू लेंगे। ये छोटे साइज़ के आलू हैं इसलिए मैंने यहाँ पाँच लिए हैं। आप चाहें तो दो बड़े साइज़ के आलू भी ले सकते हैं। अब मैं यहाँ गर्मा गर्म आलू को फोक की मदद से मैश कर रही हूँ। आप चाहें तो पोटैटो मैशर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आलू को मैश करने के लिए, या फिर आलू को आप कद्दूकस करके भी ले सकते हैं, पर मुझे फोक से ही सबसे ज़्यादा इजी लगता है इसलिए मैं फोक का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इस तरह से फोक से आलूओं को मैश करने से इसके छोटे-छोटे टुकड़े हो जाएँगे और आलू अच्छी तरह से मैश हो जाएगा। यहाँ हमें इसमें आलू का कोई भी चंक्स नहीं चाहिए, इसलिए आलूओं को अच्छी तरह से मैश कीजिएगा। ये देखिए आलू बहुत ही अच्छे से मैश हो गया है। तो अभी हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें कलर के लिए एक चौथाई टेबलस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। उसके बाद आधा टेबलस्पून जीरा पाउडर या कुटा हुआ जीरा डालेंगे। अब साथ में ही हम आधा टेबलस्पून काली मिर्च पाउडर भी डालेंगे। उसके बाद आधा टेबलस्पून ही चाट मसाला डालेंगे। इससे हमारे snack में बहुत ही चटपटा फ्लेवर आता है और फिर ये खाने में बहुत ही मज़े का लगता है। अब मैंने यहाँ दो हरी मिर्च को इस तरह से बारीक काट कर लिया है। हरी मिर्च का फ्लेवर इस snack में बहुत ही बढ़िया आता है, पर अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं इसमें एक छोटा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें। अब सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे। इस तरह से आलू में सारे मसाले मिक्स करने से आलू में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा और स्टफिंग बहुत ही फ्लेवरफुल और टेस्टी सा बन जाएगा। तो देखिए यहाँ मैंने आलू में सारा मसाला मिक्स कर लिया है और इसमें ये बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। अब यहाँ अगर आलू में कुछ कुछ बड़े टुकड़े रह गए हैं तो हाथों से मैश करते हुए इसे मिक्स कर लीजिएगा।
अब इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे जो कि है कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ मैं दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ, पर अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसकी जगह पर अरारोट भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट में एक टेबल स्पून कसूरी मेथी डालेंगे। यहाँ मैंने इसकी पत्तियों को तवे पर हल्का सा रोस्ट कर लिया था और फिर मैंने इसमें क्रश करके डाला है। इस तरह से कसूरी मेथी डालने से कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, तो आप इसे आलू में ज़रूर डालें। इस तरह से कॉर्नफ्लोर या अरारोट डालने से आलूओं में जो मॉइस्चर होगा ये लॉक कर लेगा और हमारी स्टफिंग का टेक्सचर बहुत अच्छा हो जाएगा। तो यहाँ हमारा आलू का चटपटा स्टफिंग तैयार है और इसका टेक्सचर उसी तरह का है जिस तरह का हमें चाहिए था। तो अब हमें आलू के स्टफिंग को इस तरह से करके साइड में रख लेना है और अब हम चलते हैं डो की तरफ। अब यहाँ हमारा डो भी अच्छे से सेट हो गया है, तो इसे हम दोबारा से इस तरह से गूँथ लेंगे। अब इसके इस तरह से दो टुकड़े कर लेना है। हमें इसे इस तरह से बराबर आकार के दो बॉल्स बनाना है। तो इस तरह से हम इन्हें गोल कर लेंगे। अब इसे बेलने के लिए सूखा आटा लगेगा क्योंकि डो जो है वो काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। तो इस तरह से प्लेटफॉर्म पर हम पहले सूखा आटा डस्ट करेंगे और फिर पहली लोई या बॉल को इस तरह से प्लेटफॉर्म पर रख कर हमें इसे बेल लेना है। अभी हमें इसे बहुत बड़ा बेल लेना है, जितना बड़ा आप इसे बेल सकते हैं। मैं आपको इसकी थिकनेस भी दिखाऊंगी दोस्तों कि हमें कितना पतला बेलना है, ना ज़्यादा पतली रहेगी या ना ज़्यादा मोटी रहेगी। तो इस तरह हम इसे बेल कर पतला करते जाएंगे और बड़ा कर लेंगे। इस तरह से बेलने से हर तरफ की थिकनेस पतली होती जाएगी और साथ ही साथ राउंड भी बनता जाएगा। यहाँ पर देखिए इतनी पतली थिकनेस रखी है इसकी, और इसी तरह से आपको भी बेल लेना है। बस चपाती से थोड़ा सा मोटा और इस तरह से फोल्ड करके इसे हम साइड में रख लेंगे। और अब दूसरी लोई को भी सेम इसी तरह से बेल लेंगे और कोशिश कीजिएगा कि दोनों का साइज जो है वो लगभग बराबर मिल जाए, इसलिए हमने दोनों लोई को बराबर रखा था। तो ये देखिए यहाँ मैंने दूसरा भी बेल कर तैयार कर लिया है। तो अब हम इस पर आलू की स्टफिंग रखते जाएंगे और स्पून की मदद से अच्छी तरह से फैला लेना है। तो स्पून से थोड़ा-थोड़ा करके इस तरह से फैला लेना है, जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ। एक भी कोना छोड़ना नहीं है, हर कोने में स्टफिंग को लगाना है और फिर स्पैचुला की हेल्प से ऊपर से इस तरह से स्मूथ कर लेना है। अब इस पर दूसरी रोटी इस तरह से रख देंगे और अच्छे से बराबर कर लेंगे। आप चाहें तो जैसे हमने फोल्ड करके साइड में रखा था उसको भी बीच में रख कर उसे फैला सकते हैं। अब इसके किनारे को इस तरह से चारों तरफ दबा देंगे ताकि स्टफिंग बाहर ना निकले और उसके बाद इसे फिर से ऊपर से हल्का सा बेल लेंगे। इससे चपाती जो है बहुत अच्छे से चिपक जाएगा और दोनों रोटियां आपस में जुड़ जाएंगी। अब एक नाइफ़ लेंगे और इस तरह से इस पर कट लगा लेना है। तो ऊपर से लेकर नीचे तक इसी तरह से पूरा में कट लगा लेंगे। अब यहाँ इसे कटिंग करने के लिए कोई शार्प चाकू का इस्तेमाल करें जिससे कि ये अच्छे से कट जाए और इनका शेप ना बिगड़े। और इसी तरह से हमें इसे वर्टिकली कट कर लेना है और उसके बाद हम इसे हॉरिजॉन्टली भी कट कर लेंगे। इस तरह से थोड़ी-थोड़ी डिस्टेंस पर वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली कट करने से इसका स्क्वायर शेप में ढेर सारे पीसेस मिल जाएंगे।
अब इन्हीं स्क्वायर पीसेस से हम डिज़ाइन बनाने वाले हैं। तो इस तरह से एक स्क्वायर पीस लेंगे और पहले इसे इस तरह से दो साइड्स को चिपकाना है और फिर इसके उल्टे साइड दोनों को मोड़ कर इस तरह से चिपकाना है। ये देखिए, एक और मैं आपको दिखाती हूँ। पहले दो कॉर्नर्स को एक साथ ज्वाइंट करेंगे, उसके बाद उल्टे साइड में इस तरह से फोल्ड करेंगे और ये देखिए, ये बन गया हमारा Flower samosa. तो इस तरह से आप देख सकते हैं दोस्तों कि इनकी कितनी अच्छी डिज़ाइन बन रही है। और इसी तरह से हम सारे डिज़ाइन बना लेंगे और प्लेट में रखते जाएंगे। और ये जो साइड बच जाते हैं इन्हें आप ऐसे ही फ्राई कर लें, ये भी बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी लगते हैं। और ये देखिए, यहाँ मैंने सारे डिज़ाइंस बना लिए हैं और ये बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। अब इसे फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में मैंने तेल गर्म किया है और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम ये Flower samosa तेल में डालते जाएंगे। तो इसे मैं दो बैचेज में फ्राई करूँगी। एक कप आटे से ढेर सारे Flower samosa बन जाते हैं और आप सभी इन्हें चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी भी बनते हैं। चाय के साथ हम बिस्किट और मठरी अक्सर खाते हैं, तो क्यों ना आटे और घर की चीज़ों से बहुत ही अच्छा snack बनाएं और बारिश का मज़ा लें और पूरी फैमिली के साथ snack को एंजॉय करें। तो यहाँ इसे मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया है और इसमें बहुत ही अच्छा कलर आ गया है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इन्हें इस तरह से छन्नी पर निकाल लेंगे ताकि ये क्रिस्पी बना रहे। और अब फिर से दूसरा बैच भी तेल में डाल देंगे और इसे भी हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। और जब इसमें भी इस तरह से कलर आ जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे। इसे फ्राई करने के लिए चार से पाँच मिनट समय लग जाता है, तो इन्हें इसी तरह से कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए, अब तैयार है हमारे बहुत ही सुंदर और क्रिस्पी snack. अगर आप मठरी खाना पसंद करते हैं तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो एक बार इस Flower samosa को ज़रूर ट्राई करें। और मैं तो इसे मूंगफली की चटनी और टोमेटो केचप के साथ सर्व कर रही हूँ, पर अगर आपको चाय पसंद है तो आप इसे चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक, शेयर और मुझसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।